CBI ने सूरत के अरबपति चाय वाले Kishore Bhajiawala को लेकर एक और खुलासा किया है। सीबीआई ने बताया कि note bandi के बाद Kishore Bhajiawala ने काले धन को सफेद करने के लिए 700 लोगों का इस्तेमाल किया था। अंग्रेजी अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक सीबीआई सूत्रों ने बताया कि सूरत के चाय बेचने वाले से फाइनेंसर बने Kishore Bhajiawala ने note bandi के बाद पैसे जमा करने और निकालने के लिए करीब 700 लोगों के डमी अकाउंट्स का इस्तेमाल किया था। आयकर विभाग के सूत्रों ने बताया कि अभी तक Bhajiawala के 27 बैंक अकाउंट्स सामने आए हैं, जिनमें करीब 20 अकाउंट्स बेनामी हैं। इन्हीं बेनामी अकाउंट्स के जरिए से Bhajiawala ने बड़ी संख्या में काले धन को सफेद किया। इस मामले में आयकर विभाग की भी जांच अभी जारी है। गौरतलब है कि आयकर विभाग ने अभी तक Bhajiawala के पास करोड़ों रुपए में नई करेंसी, किलो के हिसाब से सोना चांदी और बेशकीमती जेवरात बरामद किए हैं। वहीं जांच एजेंसियों को Bhajiawala के पास अरबों रुपए की प्रॉपर्टी के दस्तावेज भी मिले हैं, जो उसकी पत्नी, बेटी और बेटे के नाम पर दर्ज हैं। NMF news की रिपोर्ट।